हलो फ्रेंट्स वेलकम टुश्वानिस किचन आज मैं आप लोगों को भांग की बीज खाने के फायदू के बारे में बताऊंगी आपने डाइप में शामिल करने के लिए या सिहत के लिए फायदिमन कई तरह के बीजों के बारे में सुना होगा आम तोर पर कद्दू के बीज, अलसी के बीज, चिया सीट्स और खरबूजे के बीज आदी भी खाये जाते हैं लेकिन आजम जिन बीजों का जिक्र कर रहे हैं वे भांग के बीज हैं भांग के बीजों में अनिक प्रकार के पोशक्तत वपाये जाते हैं ये बीच प्रोटीन, काप्स, फाइबर, विटामिन और एंट्रिन फिल्मिलेटरी गुणों से भरपूर होते हैं, इन्हें शरीर की रोग प्रतिरोधर शम्ता बढ़ाने में भी असरदार माना जाता है, वही वजन कम करने में भी ये बीच मददकार साबित होते हैं, तो आए ये जानते हैं भांग के बीच खाने से होने वाले पायदों के बारे में, पोशक तत्वों से भरपूर भांग के बीजों को भून कर कच्चा या फिर पका कर भी खाया जा सकता है, इतना ही नहीं देश विदेश में ऐसे पहुत से लोग हैं, जो इन भांग के बीजों से बन और anti-inflammatory good पाए जाते हैं जो तवचा के रूखेपन और खुजली को दूर करते हैं भांग के बीच में पाए जाने वाला amino acids शरीर में नाइट्रिक ऑक्साइड बनने में मदद करते हैं जो रक्तवाही नियों को dilate करता है जिससे blood pressure कम होता है इस चलते ये बेज दिल की सेहत को दुरुस्त रखते हैं फाइबर और protein की अच्छी मातरा होने के चलते इन बीचों को खाने पर पेट लंबे समय तक भरा हुआ महसूस करता है इससे food intake भी कम होता है और वजन घटाने में मदद मिलती है भांग के बीचों में dietary fiber की अध्यदिक मातरा पाए जाती है इतना ही न नहीं हद्गार है। हड्यको म्सबूत बनाने में भांग की फाइदिक माना जाता है क्योंकि भांग के बीच में केल्षियम बरपूर मातर में पाए जाता है जो हड्यको मसबूत बनाने में मदद करता है मस्तिश को स्वस्थ बनाय रखने में भांग का बीज बहुत ही फायदमन माला जाता है क्योंकि भांग के बीज में fatty acid मौजूद होते हैं जो Parkinson's और Alzheimer's रोग जैसी मस्तिश की परिशानी को कम करने में मदद करते हैं इन बीजों में omega 9, magnesium और vitamin B प्रियाप्त मातर में पाय जाते हैं जो mood को बहतर बनाते हैं भांग के बीज में calcium होता है इसलिए अगर आप भांग का सेवन करते हैं तो इससे आपको अच्छे नीदा सकती है और शरीर relax वील कर सकता है आपको बता दे कि भांग के बीज की एक serving में रोजानकी जरूरत 50% तक magnesium पाया जाता है भांग के बीज को रस्टॉल के स्तर का उचित संतुलंद बनाया रखते हुए हिर्दे स्वास्ते की रक्षा करने में महत्पून भूमी का निभाते हैं इन में amino acid और जिनन और गामा लिनोनिक acid होते हैं जो रखते चाप को कम करने और हिर्दे स्वास्ते में सुधार करने में मदद करते हैं तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरे वीडियो थोड़ा सभी helpful लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब सरूर कीजिएगा धन्यवाद